आज हम बनाएंगे ये एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बिना एग्स और बिना ओवन के इंडियन फ्लेवर्स के साथ बना हुआ ये रसमलाई ओवरलोडेड केक। इस केक का जो फ्लेवर है ये एकदम इंडियन मिठाइयों जैसा रहेगा, साथ में रसमलाई का फ्लेवर होगा और केक एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी रहेगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है ये और सबको बहुत पसंद आता है ये फ्लेवर। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम अपने रसमलाई फ्लेवर की Cake Sponge बनाएंगे, जिसके लिए बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये आधा कप हल्का गुनगुना दूध, बस इतना सा ही गर्म दूध कि हम इसे आराम से हाथ लगा सकें। और इसमें सबसे पहले डालेंगे डेढ़ छोटा चम्मच Vinegar, यानी कि एक छोटा चम्मच प्लस आधा छोटा चम्मच। अच्छा, Vinegar के साथ जब भी हम केक बनाते हैं ना, तो Vinegar की जो क्वांटिटी है वो मैदे के अकॉर्डिंग डालनी है। तो मैं इसमें डेढ़ कप मैदा यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने Vinegar भी डेढ़ छोटा चम्मच लिया है। तो बस इसे मिक्स करेंगे और इसे पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि दूध जो है ये थोड़ा फट जाए। और इसके बाद अब हम सबसे पहले कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो इसके लिए ना एक मोटे तले की कढ़ाई में मैंने नमक डाला और इसमें एक स्टैंड रख के इसे ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक गर्म होने देंगे। और एक तरफ मोल्ड को भी तैयार करके रख लेंगे। तो आज के इस rasmalai cake को बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर ये सिक्स बाय सिक्स इंच का एक स्क्वायर मोल्ड लिया है। मुझे आज स्क्वायर शेप में ये केक बनाना था, इसलिए मैंने स्क्वायर मोल्ड लिया है। अगर आप चाहो तो राउंड केक टिन ले सकते हो, तो आठ इंच का या सात इंच का केक टिन लीजिएगा। तो बस इसे Oil से ग्रीस कर लेंगे और इसमें बटर पेपर लगा के इसे भी ग्रीस कर लेना है। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है। और इतनी देर में ये जो दूध हमने एक साइड पर रखा था, अब आप देख रहे हो कि ये फट गया है, एक पतली सी दही जैसी कंसिस्टेंसी आ गई है इसमें। तो ये बन गया हमारा होममेड बटर Milk. तो इस बटर Milk के साथ अब हम अपना केक बनाएंगे, जिसके लिए इस बोल में डालेंगे आधा कप Oil और साथ में डाल देनी है एक कप पिसी हुई चीनी। इन तीनों चीज़ों को ना पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन तीस चालीस सेकंड तक, ताकि मिक्सचर एकदम क्रीमी और एरी हो जाए। आ, इसके बाद ना अब इसमें रसमलाई फ्लेवर ऐड करने के लिए मैं इसमें एक छोटा चम्मच जितना Rasmalai Essence ऐड कर रही हूँ। आप इसकी जगह rabdi एसेंस ले सकते हो। और हाँ, मेरे पास ये एसेंस रखे थे इसलिए मैंने यूज़ किया है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह एक छोटा चम्मच इसमें इलायची पाउडर डाल दीजिएगा, इंडियन फ्लेवर आ जाएगा, बहुत टेस्टी लगता है वो केक भी। तो बस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद अब इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखनी है, जिसमें डालेंगे डेढ़ कप यानी कि एक कप प्लस आधा कप मैदा। और साथ में इसमें जो Baking Powder जाएगा ना वो भी मैदे की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग डालना है। तो मैदा हमने डाला डेढ़ कप, तो Baking Powder भी डालना है डेढ़ छोटा चम्मच। तो ये एक छोटा चम्मच प्लस आधा छोटा चम्मच मैंने Baking Powder डाल दिया है। और साथ में इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जितना Baking Soda, एक पिंच नमक डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। और इसके बाद अब हम इन ड्राई Ingredients को मिक्स करने के लिए एक स्पैचुला यूज़ करेंगे और इसके साथ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेना है। ध्यान रखिए कि इस स्टेज के ऊपर हमें इसे ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है, नहीं तो हमारा केक एकदम डेंस बनेगा। तो इसे मिक्स करने के बाद अभी ये बैटर थोड़ा थिक है, तो इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैं इसमें एक तिहाई कप जितना दूध और ऐड कर रही हूँ और थोड़ा-थोड़ा करके दूध को ऐड करना है और बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे।
तो बस इसे मैंने मिक्स कर लिया है। और इसके बाद अब क्योंकि rasmalai cake बना रहे हैं तो इसमें ना मैं हल्का सा दो से तीन ड्रॉप जितना yellow gel food colour add कर रही हूँ। ये Optional है, आप चाहो तो कलर के बिना भी स्पॉन्ज बना सकते हो। तो बस इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हमारा ये केक बैटर तैयार हो गया है। आप देख रहे हो इसकी कंसिस्टेंसी, तो बिल्कुल इस तरह की रिबन जैसी फ्लोई कंसिस्टेंसी रखनी है हमें। तो बस बैटर को अब हम डाल देंगे अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को थोड़ा टैप कर लेंगे और इतनी देर में अब ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी अब ये भी अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली मोल्ड को इसमें रख देना है और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक होने के लिए रख देंगे तकरीबन 40 टू 45 मिनट्स के लिए। और हाँ, ये टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार 30-35 मिनट के बाद आप अपने केक को ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 40 से 45 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ जाएगी। तो इस केक को रखे हुए ना मुझे पूरे 40 मिनट हुए हैं और आप देख रहे हो कि केक कितना अच्छे से फूल गया है। टूथपिक को इंसर्ट करके जब चेक कर रहे हैं तो ये भी बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम गैस को बंद करके इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और केक को ना थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख दीजिए ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और इसके बाद ना अब मैंने यहाँ पर थोड़ी सी Cream को विप किया है, जिसके लिए मैंने डेढ़ cup non dairy whipping cream ली थी। आप कोई भी और Cream ले सकते हो, मेक श्योर कि उसमें फ़ैट कंटेंट कम से कम थर्टी परसेंट हो। Cream को मैंने स्टिफ पीक्स आने तक विप कर लिया है और इसके बाद अब मैं इसमें भी आधा छोटा चम्मच जितना Rasmalai Essence ऐड कर रही हूँ और साथ में डाल देंगे दो से तीन drops Yellow Food Colour के। एसेंस Optional है, नहीं है तो इस टाइम पर भी आप इसमें इलायची पाउडर डाल दीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको केक। मैं पहले जितने भी rasmalai cake बनाती हूँ ना तो उसमें इलायची पाउडर ही डालती हूँ, आज मेरे पास एसेंस था तो मैंने डाल दिया है। तो बस मिक्स करने के बाद अब फाइनली हमारी ये Cream भी तैयार हो गई है। जब तक के लिए हम इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं तब तक के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे। आज इसके बाद क्योंकि आज rasmalai cake बन रहा है तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये रसमलाई ली है और मैंने तकरीबन 500 ग्राम रसमलाई एक बार ली है। जितनी ज़रूरत पड़ेगी उतनी मैं केक में यूज़ करूँगी और बाकी की बची हुई तो मेरे घर में एकदम से ख़त्म हो जाएगी, ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। और मैंने इसे अपनी यहाँ की लोकल शॉप से परचेज़ किया है, ये वहाँ की एक्चुअली फ़ेमस है। और इसके लिए ना मैंने ये छोटे छोटे वाली यानी कि अंगूरी रसमलाई ली है, केसर वाली। आपके पास जो भी रसमलाई हो आप वो ले सकते हो। और इसके बाद अब ये जो रसमलाई के पीसेज हैं ना इसको हम इस तरह से छोटे छोटे चंक्स में तोड़ लेंगे। वैसे तो ये ऑलरेडी छोटे साइज़ की है बट केक के अंदर फिल करने के लिए थोड़ा और छोटे साइज़ में तोड़ लेना है। और इसी के साथ अब ये जो इसकी rabdi थी इसे भी मैंने एक बोल में निकाल लिया है। इसके साथ हम अपने केक को मॉइस्ट करेंगे। तो बस रसमलाई भी तैयार है। इसके बाद अब ये केक भी काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो सबसे पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग करना है और फिर इसे उल्टा करके निकालेंगे। बहुत ईजीली केक बाहर आ जाएगा। वाओ, आप देख रहे हो कि कितना ज़्यादा यमी लग रहा है ये, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये केक। तो चलिए अब हम अपने इस केक की Icing करेंगे। तो सबसे पहले ना इसके ऊपर का ये जो अनइवन पार्ट है इसे हमें निकाल देना है।
और इसके अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप, कितना एकदम जालीदार है ये, बहुत ही मॉइस्ट बना है ये केक। और इसके बाद ना आप इस केक को मैं तीन लेयर्स में डिवाइड करूँगी, जिसके लिए मैंने इसके साइड पर दो कट्स लगा लिए हैं, यानी कि दो मार्किंग्स बना ली हैं। और इसके बाद अब थ्रेड के साथ ना एक एक कट में हमें इसे इंसर्ट करना है और थ्रेड को धीरे धीरे जब आप अपनी तरफ खींचेंगे ना तो ये केक बहुत ईजीली कट जाएगा। तो बस हमारी ये एक लेयर आ गई है, इसी तरह से दूसरी लेयर को निकाल लेंगे। तो केक की लेयर्स आ गई हैं। अब इसके बाद हम अपने इस केक की Icing करेंगे। और इसके लिए अगर आपके पास स्क्वायर केक बोर्ड्स हैं तो आप वो ले सकते हो, और अगर आप केक सेल करते हो तो आपको वही लेना पड़ेगा। बट क्योंकि मैं घर के लिए ही केक बना रही हूँ तो मैंने तो यहाँ पर ये नॉर्मल बोर्ड लिया है और इसके ऊपर हम सबसे पहले थोड़ी Cream लगा लेंगे। इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी केक की पहली लेयर। अच्छा, आपने देखा होगा कि मेरी जो केक की टॉप लेयर थी ना वो थोड़ी टूटी हुई थी। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होना कि लेयर अगर टूटी हुई निकले तो कभी भी आप उसको बेस में मत यूज़ करिएगा। तो मैंने बेस में नॉर्मल वाली लेयर ली जो टूटी हुई नहीं थी। आ, इसके बाद अब हम इसे मॉइस्ट कर रहे हैं, तो ये जो रबड़ी हमने रसमलाई में से अलग की थी ना, इसी के साथ ही हम इसे मॉइस्ट करेंगे। तो बस इस तरह से काफ़ी सारी रबड़ी इसमें डालते जाएंगे। केक को पूरे अच्छे से साइड से लेकर सेंटर तक इसे मॉइस्ट कर लेना है। इससे ना हमारा केक भी मॉइस्ट हो जाएगा और रसमलाई का फ्लेवर केक के अंदर तक अब्सॉर्ब हो जाएगा। तो इसीलिए अगर आपके पास एसेंस ना भी होना तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। रबड़ी के साथ जब आप इसे मॉइस्ट करोगे ना तब इसमें रसमलाई का फ्लेवर आ जाएगा। और इसके ऊपर अब हम लगाएंगे ये Cream. Cream को थोड़ा स्मूथ कर लेंगे। और इसके ऊपर अब हम डालेंगे अपने ये रसमलाई के चंक्स। तो काफ़ी सारी भर भर कर मैं ये रसमलाई डाल रही हूँ। अगर आप केक सेल करते हैं ना तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप हमेशा क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कहीं पर भी ज़्यादा कंजूसी करने से ना मतलब वो अल्टीमेटली बिजनेस को अफेक्ट करता है। तो अगर कस्टमर खुश होगा तभी आपको ज़्यादा केक ऑर्डर्स मिलेंगे। तो इसके बाद अब मैंने इसके ऊपर रखी केक की सेकेंड लेयर, और जो टूटी हुई लेयर थी ना अब मैं मिडल में यूज़ कर रही हूँ। तो अगर आपकी भी कोई लेयर टूट जाए ना तो मिडल में या फिर टॉप में यूज़ करिए, कभी भी बेस में मत लगाइएगा। तो बस इसे भी मॉइस्ट करेंगे रबड़ी के साथ। अच्छा, अगर आपकी रबड़ी थोड़ी थिक हो ना तो आप इसमें हल्का सा दूध और थोड़ी चीनी डाल के इसको थोड़ा कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लीजिएगा और फिर मॉइस्ट करिए। तो बस इसे भी मॉइस्ट करने के बाद अब इसके ऊपर Cream लगाएंगे, इसे स्मूथ कर लेंगे, फिर इसके ऊपर डाल देंगे बहुत सारे रसमलाई के चंक्स। और इसके ऊपर अब हम रखेंगे केक की टॉप यानी कि फाइनल लेयर, और इसे भी मॉइस्ट करेंगे रबड़ी के साथ। और फिर इसके बाद अब हम पूरे केक को ना एक बार क्रम कोट करेंगे, यानी कि एक पतली सी लेयर Cream के साथ इसे कवर कर लेंगे ताकि इसके क्रम्स इधर उधर हमें फाइनल फिनिशिंग में तंग ना करें। तो क्रम कोट करने के बाद अब पंद्रह बीस मिनट के लिए एक बार इसे फ्रिज में रख देंगे। और इसके बाद अब हम इसकी फाइनल Icing करेंगे, जिसके लिए पूरे केक को एक बार Cream से कवर करेंगे और इसे थोड़ा फिनिश कर लेंगे। अच्छा, ये जो स्क्वायर केक्स होते हैं ना, इनकी जो फिनिशिंग है ये थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग, थोड़ी सी मुश्किल होती है। राउंड केक बहुत ईजीली फिनिश हो जाता है, बट इसकी फिनिशिंग में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। तो अगर आप केक सेल करते हैं ना तो इन चीज़ों को भी आपको ध्यान में रखना है। तो इसी के अकॉर्डिंग आप केक की प्राइस डिसाइड करेंगे।
तो बस मैंने इसे थोड़ा फिनिश कर लिया है, मैंने कार्ड ही यूज़ किया फिनिश करने के लिए। आ, इसके बाद अब इस केक की फाइनल गार्निशिंग करने के लिए ना मैंने सबसे पहले इसके साइड्स पे थोड़ा पैटर्न बनाया है, जिसके लिए मैंने ये ब्रश लिया, नॉर्मल सिलिकॉन ब्रश जो हम घर में रूटीन में यूज़ करते हैं, इसी के साथ बस इस तरह से इसे चला लेंगे। तो आप देख रहे हो कि एक अच्छा सा पैटर्न बन रहा है इसके ऊपर। तो इस तरह से आप ब्रश के साथ भी पैटर्न्स बना सकते हो, आपको कोई स्पेशल टूल की ज़रूरत नहीं है। तो बस साइड पे पैटर्न बनाने के बाद अब हम इसकी फाइनल गार्निशिंग कर रहे हैं, जिसके लिए बची हुई Cream को ना मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल करके इसके आगे नोज़ल लगा ली है। तो इस Cream के साथ ना हम अपने इस केक के ऊपर इस तरह से लाइंस बना लेंगे और फिर दूसरी डायरेक्शन में भी बनाएंगे तो छोटे-छोटे बॉक्सेस जैसा बन जाएगा। अच्छा, ये वाली Cream आपको पहली Cream से थोड़ी सी डार्क लग रही होगी क्योंकि मेरी Cream थोड़ी कम पड़ गई थी तो मैंने दोबारा से इसे व्हिप किया, बट आपको डेढ़ कप Cream ही लगेगी। मैंने सवा कप Cream पहले ली थी तो इसीलिए थोड़ी कम पड़ी और कलर इसमें थोड़ा ज़्यादा डल गया, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखने में ये अच्छी ही लग रही है। तो अब आप देख रहे हो कि इसमें इस तरह के ये छोटे-छोटे से बॉक्सेस बन गए हैं। आ, इसके बाद अब थोड़ी सी और Cream बची थी मेरे पास, तो इसके साथ मैंने इस तरह से ये साइड पे बाउंड्री बना दी है। आ, इसके बाद अब इसी Cream के साथ मैंने साइड पे यानी कि केक की साइड पे भी इस तरह से बॉर्डर बना दिया है। आ, इसके बाद अब ये जो ऊपर के बॉक्सेस बन गए हैं ना, इन्हें अब हम फिल करेंगे, जिसके लिए कुछ बॉक्सेस में हम डालेंगे अपने ये छोटे-छोटे से अंगूरी रसमलाई के पीसेस, कुछ में डाल देंगे थोड़ी सी एडिबल रोज़ पेटल्स, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता। कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं है, बस रैंडमली एक एक बॉक्स ऑल्टरनेट बॉक्स में आप इसे डालते जाइए और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा जब फाइनल बनकर आएगा। वाओ, आप देख रहे हो कि अभी से ये कितना अच्छा लग रहा है, और जबकि मुझे अभी लास्ट इंग्रेडिएंट इसमें और ऐड करना है, जिसके लिए मैंने ये केसर के धागे इसके ऊपर रख दिए हैं। और इसी के साथ तैयार हो गया है मेरा ये रसमलाई ओवरलोडेड केक। इस केक का जो फाइनल वेट निकल कर आया ना वो था 1300 ग्राम। तो आप इसे बना सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग इसे सेल कर सकते हैं। मैंने तो आज ये केक अपने गेस्ट के लिए बनाया था। एक्चुअली उनके बच्चों को ना रसमलाई फ्लेवर का केक बहुत पसंद था और उन्होंने स्पेशल डिमांड पर बनवाया था ये। तो मैंने जब उनको ये सर्व किया, उनको ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। केक इसमें एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी था और सबने मेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की। तो आप भी ट्राई करिए इस रेसिपी को और किसने आपकी क्या-क्या तारीफ़ की मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर पिक्चर्स हों आपके पास तो प्लीज़ मेरे साथ मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर करिए। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।